नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे मकर लग्न की। मकर लग्न वालों के लिए नवंबर के महीने की स्थितियां किस प्रकार की है और क्या बदलाव हो रहे हैं, किस प्रकार के ग्रह गोचर हैं और हमें किस तरह से हमारे महीने को प्लान करना है, आज मैं आपको पूर्ण रूप से बताऊंगी। देखिए, मकर लग्न और लग्न का स्वामी है शनि। शनि आपके लग्न में स्थित है काफी समय से और गुरु उसके साथ है जो काफी नीचस्थ पोजीशन लिए हुए है। तो ये एक ऐसी परिस्थिति है, गुरु और शनि का ये जो संयोग बना हुआ है वो बीस तारीख तक रहेगा और बीस तारीख के बाद गुरु आपके द्वितीय भाव में चला जाएगा, तो वहां वो तेरह अप्रैल तक रहेगा। तो ये एक बदलाव सबसे बड़ा इस महीने हो रहा है। और मंगल की पूर्ण चतुर्थ दृष्टि आपके लग्न पर पड़ रही है, तो गुरु शनि का संयोग, उसके साथ मंगल की पूर्ण दृष्टि, तो ये एक ऐसी परिस्थिति है कि देखिए, एक तो आपके अंदर एक जिद्दी और एक हर चीज में जो मैंने कहा वही सही है और किसी और की बात न सुनना, ये चीज आपके स्वभाव में पूरे ही महीने बनी रहेगी। ये एक प्लस पॉइंट आपको लग रहा है, मगर ये आपकी जिद है जो आप हर चीज के ये मेरी तरह से ही, ये व्यक्ति इस तरह से ही कार्य करना चाहिए और इस तरह के हर कार्य में आपके कार्यस्थल के अंदर, आपके जॉब के अंदर, हर तरह से। तो देखिए, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल अप्रोच बनाकर चलिए। ये एक ऐसी प्रवृत्ति है जो आपको फाइनेंशियली काफी गेन दे रही है, मगर ये स्वभाव के कारण कहीं ना कहीं डिस्प्यूट्स क्रिएट हो सकते हैं। आप अगर कोई इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो, या कोई नया बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हैं, ये कोई भी इस प्रकार की स्थिति है, मगर उसमें अभी शुरुआत में थोड़ा सा संघर्ष बना रहेगा, क्योंकि जब भी शनि लग्न में होता है तो वो संघर्ष देता है, जीवन आसान नहीं होता। उस समय आपकी मेहनत का समय है, उसमें वो बहुत मेहनत करवाता है, एक तरह से एक पॉलिशिंग होती, व्यक्ति का एक पॉलिशिंग का कार्य करता है, उसके स्वभाव में, उसके कार्य में उसको मास्टर बनाता है। तो इस स्थिति में आपके स्वभाव में थोड़ा चिड़चिड़ापन जरूर रहेगा और आप थोड़ा परफेक्शन की ओर ज्यादा जाएंगे और फाइनेंशियल गेन्स काफी बने हुए हैं, मगर आपके स्वभाव में जो एक एटीट्यूड इस प्रकार का होगा कि बहुत ओवर परफेक्शनिस्ट होने के कारण कभी कभी आसपास के लोगों के साथ साथ आपके मिसकम्युनिकेशन हो सकता है, या आपके स्वभाव के कारण कुछ आ, शायद लोग आपको समझ न पाए, तो उस प्रकार से कोई डिस्प्यूट होने की संभावना कार्यस्थल पे बनी हुई है।
तो कोई भी प्रकार का अगर बदलाव है तो उसे किया जा सकता है, मगर उसे अनुभव के बेस पर किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। मगर मेहनत और संघर्ष आपका बना रहेगा और मेहनत की प्रवृत्ति आपके अंदर होगी भी सही, तो कार्य के अंदर आपके बिल्कुल कमी नहीं है। देखिए, द्वितीय भाव में गुरु आपका बीस तारीख को आ जाएगा। तब तक ये एक ऐसी स्थिति है कि देखिए, हो सके वहां तक किसी डिस्प्यूट में मत पड़िएगा। किसी आ, किसी भी प्रकार की वाणी से संबंधित कोई भी कार्य करते हैं तो गुरु एक तरह से काफी लिटरेचर में सपोर्ट करता है, मगर कोई भी घर परिवार का अगर इस प्रकार का कोई भी मैटर है तो अभी हो सके वहां तक उसमें मत पड़िएगा। उसका स्पेशल रीजन है कि शनि भी आपके लग्न में बैठा हुआ है और उसके कारण क्या है कि शायद आपके स्ट्रिक्ट नेचर के कारण आपको गलत समझा जाए, तो उस चीज से आपको बचना है। दूसरी चीज ये है कि सेविंग्स की बात करें तो सेविंग्स अब आपकी होना शुरू होंगी और देखिए फाइनेंशियली आपके ग्रह काफी मजबूत हैं। कार्य में मेहनत जितनी होनी चाहिए उससे डबल करनी पड़ेगी, मगर आपको फाइनेंशियल गेन्स और सेविंग्स आपकी अब हो पाएंगी, उससे आपको काफी फायदा भी होगा। मगर ये है कि हो सके वहां तक डिस्प्यूट से खुद को बचा के रखिए। कोई भी मैटर है उसमें जल्दी से इन्वॉल्व मत होइएगा। हो सके वहां तक जितना कम शब्दों से कार्य कर सके और बहुत शांति से आपको सभी प्रकार का व्यवहार संभाल के चलना है, तो आप बहुत शांति से आपके प्रोग्रेस को एंजॉय कर पाएंगे। तृतीय भाव का स्वामी गुरु होकर शुरुआती दौर में लग्न में, देखिए ये एक परिवर्तन अगर आप कोई भी करना चाहते हैं तो परिवर्तन कर सकते हैं। आपके कार्यस्थल में परिवर्तन हो सकता है और अगर कोई भी प्रकार का चेंज होता भी है तो उससे आपको नुकसान नहीं है, मगर उसके कारण थोड़ा तनाव जरूर रहेगा, क्योंकि आपको अपने कंफर्ट जोन से ये ग्रह आपको बाहर निकाल रहे हैं, आपको फ्लेक्सिबिलिटी सिखा रहे हैं, तो आपको फ्लेक्सिबिलिटी की तरफ जाना भी चाहिए और हो सके तो शांत मन के साथ परिस्थितियों को स्वीकार करते हुए अगर अगर आप आगे बढ़ते हैं तो आपको बहुत फायदा होगा, क्योंकि फाइनेंशियली आपको एक गेन की तरफ लेकर जा रहा है। और ये जो गुरु आपका द्वितीय भाव में आएगा उसकी पूर्ण दृष्टि आपके दशम भाव पर पड़ेगी, तो कार्यस्थल में आपको काफी सपोर्ट रहेगा बीस तारीख के बाद। बीस तारीख के बाद और एक सोलह तारीख के बाद सूर्य चेंज होगा वो, क्योंकि सूर्य अभी दशम भाव में काफी नीचे से पोजीशन पे है, तो डिस्प्यूट्स और एक अनकंफर्टेबल एनवायरनमेंट, आपके मन में संघर्ष, ये स्थिति हो सकती है।
तो उसको एक बेटरमेंट की तरफ ले जाते हुए शुरुआत के पंद्रह दिन थोड़ा आपको ध्यान रखना है, उसके बाद आपको काफी बेटर फील होगा। देखिए, चतुर्थ भाव का स्वामी मंगल होकर सप्तम भाव, ये दशम भाव में है, तो ये एक ऐसी स्थिति है कि प्रॉपर्टी संबंधित कोई भी कार्य अगर अटका हुआ है तो अब वो पूर्ण हो जाएगा। और अगर आप कोई भी प्रकार का प्रॉपर्टी का खरीदने का और बेचने का कार्य करते हैं या कोई खुद आप खरीदना भी चाहते हैं तो ये पूरा ही महीना आपको काफी फेवर कर रहा है। तो उस तरफ आपकी जो यात्रा है, आपके खुद के घर खरीदने की या बेचने की, इससे संबंधित कोई ब्रोकरेज का कार्य करते हैं तो भी आपको बेटरमेंट है और पिछले पंद्रह दिन में वो कार्य और भी मजबूती से हो पाएगा, तो उसको लेकर आपको काफी फायदा बना हुआ है। तो ऐसे डरने वाली कोई बात नहीं है। जो ये चीज मैं कह सकती हूँ कि एक मानसिक सुख भी चौथे घर से देखा जाता है, तो कहीं ना कहीं एक अग्रेशन रहेगा आपके स्वभाव में, तो बस शांत रहने की कोशिश कीजिए। पंचम भाव में राहु, और वो भी देखिए वृषभ राशि का है और शुक्र आपके बारहवें भाव में है। तो ये एक ऐसी स्थिति क्रिएट होती है कि अगर कोई स्टूडेंट्स हैं जो विदेश जाना चाहते हैं, उसके लिए कोई स्टडीज करना चाहते हैं, आप फैशन संबंधित कोई एजुकेशन को लेना चाहते हैं, तो उनके लिए ये समय बहुत फेवरेबल है। उसके लिए अगर कोई भी प्रकार का आप इनिशिएटिव लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, मगर स्टूडेंट्स जितना इनपुट देना चाहिए लाइक अदर स्टूडेंट्स, तो उतना वो दे नहीं पा रहे, उनको एक भ्रमित अवस्था हो रही है। जितना आपके स्टडीज पर आपका फोकस होना चाहिए उतना फोकस वो हो नहीं पा रहे हैं। तो हो सके तो इस चीज का बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि सूर्य के नक्षत्र में राहु है अभी और सूर्य काफी नीचे से पोजीशन में है। तो देखिए, आप फाइनेंस संबंधित या इस प्रकार का लाइक मैनेजमेंट संबंधित कोई भी एजुकेशन लेते हैं, मगर आपके जो स्टूडेंट्स का जो स्थिरता और जो फोकस होना चाहिए वो नहीं है। अस्थिरता के कारण आप एक भटकाव की स्थिति क्रिएट हो रही है, तो जितना इनपुट देना चाहिए उतना नहीं दे पा रहे हैं। तो आपको फोकस होने की जरूरत है, क्योंकि ये राहु आपको भ्रमित कर रहा है। आपको जितना अपने एजुकेशन के प्रति फोकस होना चाहिए वो नहीं हो रहा है, इसके कारण आपका नुकसान हो रहा है। तो आपको इस चीज पर पूरा ध्यान देना चाहिए। हो सके तो खुद को फोकस करिएगा और फिर अगर इसका लाभ उठाया जाए तो बहुत ही बेहतर परिणाम हो सकते हैं। देखिए, छठे घर का अधिपति बुध सूर्य नीचस्थ अवस्था में और मंगल के साथ ये और शुक्र की पूर्ण दृष्टि के कारण आप कह सकते हैं कि डायबिटीज के पेशेंट के लिए बहुत ध्यान की परिस्थिति है, ध्यान देने की जरूरत है। आप स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम से परेशान हो सकते हैं, ये भी एक बनी हुई बात है, क्योंकि मंगल और बुध की युति जो होती है वो स्किन प्रॉब्लम्स देती है। जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति को ये समस्या हो, मगर जिसे भी इस प्रकार की प्रॉब्लम है तो उसे डेली चेकअप्स करवाने चाहिए। डायबिटीज के पेशेंट्स हैं तो भी आप रेगुलर जो व्यायाम की स्थिति है उसे अपना कर चलिएगा तो बहुत बेहतर रहेगा आपके लिए। और देखिए, लोन्स को जितना अवॉइड किया जाए उतना अच्छा है मेरे लिए, क्योंकि बुध मंगल के साथ है तो कोई गलत लोन मत ले लीजिए, हो सके वहां तक लोन्स को अवॉइड कीजिए। देखिए, सप्तम भाव पर गुरु की पूर्ण दृष्टि पड़ी हुई है और गुरु बीस तारीख के बाद चेंज हो जाएगा। तो ये जो गुरु की पूर्ण दृष्टि आपके सातवें घर पर पड़ रही है तो शुरुआत में काफी इतनी समस्याएं नहीं होगी, मगर एक तो आपके गृहस्थ जीवन के अंदर क्या होगा कि आपके जिद्दी स्वभाव के कारण और आपके अग्रेशन के कारण सामने आ, काफी आ, अकेलापन महसूस होगा जब आपके जो जीवन साथी है उनको, और कहीं ना कहीं ये एक मेंटल डिस्प्यूट हो रहा है आप दोनों के बीच में। तो ऐसी स्थिति मत क्रिएट कीजिएगा। आप ये कह सकते हैं कि कोई भी बिजनेस पार्टनरशिप की तरफ जाते हैं तो वो उतना बुरा नहीं है, मगर गृहस्थ जीवन को आप संभाल के रखिएगा। उसमें आप अपने गुस्से के कारण उसमें काफी समय भी नहीं दे पा रहे हैं और आप दोनों के स्वभाव के अंदर काफी कंफ्यूजन्स क्रिएट हो रहे हैं, तो इस चीज से बचिएगा। और अगर ऐसी कोई समस्या है तो बहुत शांति से और शांत मन के साथ बात कीजिए तो आप दोनों की स्थिति बेहतर हो पाएगी। देखिए, अष्टम भाव का स्वामी सूर्य होकर आपके दशम भाव में है। रिसर्च ओरिएंटेड कोई भी कार्य करते हैं उसके लिए बहुत बेहतर स्थिति है। और गुरु बीस तारीख के बाद अष्टम भाव को पूर्ण रूप से देखेगा तो आपको अनएक्सपेक्टेड गेन्स देगा। कुछ ऐसे रिसर्च और उससे आपको काफी लाभ भी प्राप्त हो सकता है, तो वो बहुत बेटरमेंट की स्थिति है और मानसिक एक शांति महसूस होगी आपको। देखिए, नवम भाव का स्वामी बुध होकर दशम भाव में है, भाग्य का पूर्ण सपोर्ट प्राप्त है और स्पेशली ये एक ऐसी स्थिति है जहां बिजनेस के अंदर देखो शुरुआत में आपको काफी प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी क्योंकि शनि की दृष्टि सूर्य के ऊपर पूर्ण रूप से बनी हुई है। मगर बीस तारीख के बाद गुरु की दृष्टि आपके दशम भाव पर पड़ेगी, और सूर्य पंद्रह तारीख को चेंज हो जाएगा, तो सूर्य भी एक बेहतर स्थिति में आएगा, भले ही ग्रहण दोष में है, मगर दशम भाव के नीचस्थ सूर्य के कारण जो भाग्य का सपोर्ट नहीं प्राप्त हो रहा था, अब वो आपको धीरे धीरे प्राप्त होगा। मगर शुरुआत के पंद्रह दिन थोड़े तनाव वाले हैं। आपके कार्यस्थल के अंदर भी सूर्य, मंगल और बुध की युति के कारण अगर आप लाइक फादर के बिजनेस में हैं तो भी थोड़े बहुत डिस्प्यूट्स हो सकते हैं। प्लस शनि की दृष्टि पड़ने के कारण आपके कलीग्स आपके बहुत आपको स्ट्रेसफुल सिचुएशन दे सकते हैं। मगर मैं तो आपसे यही कहूंगी कि किसी को भी आप रिएक्ट मत कीजिएगा और ज़्यादा किसी से ऐसा कोई कम्युनिकेशन मत कीजिएगा जिससे आपको कोई तनाव हो। जितना शांतिपूर्वक आप रह सकें और अपने कर्म को मजबूत बनाकर चलिए तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी फाइनेंशियली बहुत अच्छा है और कार्यस्थल में आपकी प्रोग्रेस होगी हंड्रेड परसेंट। बस शुरुआत के पंद्रह दिन थोड़ा ध्यान रखिएगा। देखिए, ग्यारहवें भाव में केतु है और ग्यारहवें भाव का अधिपति मंगल खुद आपके दशम भाव पर एक ऊर्जा प्राप्त हो रही है, लाभ आपके बने हुए हैं। क्योंकि देखिए लाभेश और भाग्येश दोनों ही आपके दशम भाव पे, तो दसवां घर आपको बहुत कुछ प्रदान कर रहा है। कार्यस्थल में आपकी उन्नति के योग बने हैं, मगर थोड़ा जो तनाव है वो इस वजह से है कि आपके आसपास का जो एनवायरनमेंट है वो आपको तनाव दे रहा है। बाकी प्रगति में कोई कमी नहीं, आपके कार्य में कोई कमी नहीं, आपको एक नई दिशा भी प्रदान कर रहा है आपको ये शनि और ये जो भी प्रकार के ग्रह हैं। मगर हाँ, ये जब भी केंद्र के ग्रह होते हैं तो डिस्प्यूट्स की स्थिति क्रिएट होती ही होती है, मगर आपके लाभ में और भाग्य में वृद्धि होने की पूर्ण संभावनाएं हैं। जैसे ही महीना आपके पंद्रह दिन निकलेंगे उसके बाद आप काफी प्रोग्रेस महसूस करेंगे और शांति महसूस करेंगे। देखिए, बारहवें घर में शुक्र बना हुआ है और बारहवें घर का अधिपति पहले बीस दिन के लिए लग्न में रहेगा, उसके बाद वो द्वितीय भाव में। कुछ खर्चे बने हुए हैं, विदेश से संबंधित कोई भी कार्य है उसको लेकर कुछ खर्च हो सकते हैं और कुछ आप लग्जरियस खर्चों के पीछे भी आप स्पेंड करेंगे, तो चिंता की कोई बात नहीं है, मगर लाभ आपको बना हुआ है। और विदेश संबंधित कोई भी कार्य है तो वो आपका नहीं अटकेगा, वो भी आपको आफ्टर फिफ्टीन और ट्वेंटी डेज आपको उसका भी एक लाभ मिलना प्राप्त होगा, मगर उसके लिए कुछ खर्च आपको करने पड़ेंगे, तो उसको लेकर ज्यादा तनाव की स्थिति क्रिएट मत कीजिएगा। ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, तो ऐसी कोई चिंता वाली बात नहीं है। ओवरऑल मैंने पूरी ही परिस्थिति आपके सामने रख दी है। एक बहुत अच्छी रेमेडी मैं आपको बनाऊं बताऊंगी, क्योंकि सूर्य काफी डाउन पोजीशन में है और दशम भाव में है, तो आपको सूर्य को जल देना आपके लिए बहुत अच्छा है पूरे ही महीने।
तो आपके मन में शांति बनी रहेगी। पूरे ही महीने की गतिविधियों को ध्यान में रखते हुए अपने महीने को प्लान कीजिएगा। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आगे भी हमसे जुड़े रहिएगा। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप अपना पूरा बर्थ डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं, astrology Monica at the rate Gmail dot com. आप अपनी पूरी बर्थ डिटेल्स भेजिए और फिर मैं आपको आगे से कांटेक्ट करूंगी। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।